सो गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को, मैं Aditya वैभव आप सब लोगों का स्वागत करता हूं और मेरी मेरी गुड मॉर्निंग आप सभी लोगों को। उम्मीद कर रहा हूं कि मेरी ऑडियो वीडियो विजुअल सारी की सारी चीजें आप तक क्लियर पहुंच रही होंगी। तो वहां सब बोटा के तमाम bpsc utkarsh परिवार की तरफ से नमस्कार स्वीकार करूं। तो डेली की तरह आज भी हम लोग पहुंच चुके हैं हमारे रेगुलर Current Affairs के सेशन में और आज है आपके 11 तारीख और 11 तारीख को हम लोग शुरू करेंगे हमारे Daily Current Affairs के सेशन को, जिसमें हम लोग देखेंगे पिछले दिनों की बीती हुई घटनाएं कि आखिर क्या-क्या सी सुर्खियां रही और साथ ही साथ उससे रिलेटेड आपके एमसीक्यू कैसे रहे हैं और कहां से आपके प्रश्न बन सकते हैं, उन सारे के सारे चीजों को हम लोग आज के इस सेशन में कवर अप करेंगे। तो क्लास की शुरुआत करने से पहले एक बार मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि सारे के सारे लोग एक बार क्लास के लिंक को कॉपी करके जितने भी आपके दोस्त हैं उन सारे के सारे दोस्तों तक क्लास को जरूर जरूर सब लोग एक बार पहुंचा दें। तो चलिए दोस्तों, करते हैं बिना वक्त गवाए हुए अपने सेशन की शुरुआत। तो जैसा कि आप सबको पता है कि बज चुके हैं सुबह के 8 और हमारी आपकी होती है मुलाकात। तो इसमें आज के इस क्लास में या आपको क्यों मेरी Current Affairs की क्लास करनी चाहिए, या फिर बेसिकली आप जब अपना टाइम स्पेंड करते हैं सुबह सुबह Daily Current Affairs के सेशन में, तो आपको क्यों करनी चाहिए मेरी यह क्लास, इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। क्योंकि इस क्लास में आपको मिलता है कि आज का दिन क्यों महत्वपूर्ण है, इसके बारे में जानकारी, साथ ही साथ बिहार के समाचार विथ एमसीक्यू, इसको करते हैं हम लोग कवर अप, साथ ही साथ हमारे राष्ट्रीय समाचार विथ एमसीक्यूज, इसको करते हैं हम लोग कवर अप, अंतर्राष्ट्रीय समाचार विथ एमसीक्यू, इसको भी हम लोग करते हैं कवर अप, एक एडिटोरियल हम लोग कवर अप करते हैं जो कि हिंदी मीडियम वाले छात्र जिनको तकलीफ होती है, दिक्कत होती है अंग्रेजी अखबार को पढ़ने में, तो हम लोग हर रोज अपनी क्लास में अंग्रेजी अखबार के कुछ एक आर्टिकल्स को कवर अप करते हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफी ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित होते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि और इसके अलावा हम लोग एक देश को कवर अप करते हैं। आज जिस देश को हम लोग कवर अप करने वाले हैं वह है ग्रीनलैंड। जिस राज्य को हम लोग आज कवर अप करने वाले हैं वह है तेलंगाना, और जिस जिले को आज हम लोग कवर अप करने वाले हैं वह है हमारा मुजफ्फरपुर। साथ ही साथ आप लोग को आज का होमवर्क भी मिलेगा क्लास के अंत में। तो चलिए दोस्त, करते हैं अब शुरुआत। और जैसा कि आप सबको पता है कि आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में थकना मना है, और जब इंसान थकने लगता है तो उसको जरूरत होती है एक्स्ट्रा मोटिवेशन की। तो आज का जो आपका एक्स्ट्रा मोटिवेशन थॉट है वह यह है, I never lose either I win और लर्न। यानी कि आप कभी भी इस चीज को समझना है कि कभी भी आप हारते नहीं हैं। किसी भी चीज को आप जब करते हैं तब आप हारते नहीं हैं, या तो आप उस चीज को जीतते हैं, नहीं तो आप वहां से कुछ चीज सीखते हैं। तो हारने का तो सवाल ही नहीं है, या तो आप वो चीज को जीतेंगे, नहीं तो वहां से कुछ ना कुछ चीज आप सीखेंगे। तो यही पॉजिटिव थॉट है जो कि आपको दिन भर चार्ज अप करेगा और पुश करेगा to do much more harder work for your exam.
तो आज है जनवरी 11 और जनवरी 11 की बात अगर हम लोग करते हैं तो जनवरी 11 का दिन हम लोग किस दिन के रूप में मनाते हैं? तो आज हम लोग सेलिब्रेट करते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग डे, यानी कि आज हम लोग का है ह्यूमन ट्रैफिकिंग अवेयरनेस दिवस। इस दिन का उद्देश्य जो है मानव तस्करी पीड़ित जो है, मानव तस्करी क्या होता है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्या होता है, तो कोई भी जो इंसान है उस इंसान का एक समझिए कि जैसे एक उस इंसान का व्यापार करना, मोटा मोटी समझिए कि ये जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है ये अमूमन अगर हम लोग बात करते हैं तो फोर्स लेबर यानी कि आपके जो बधुआ मजदूर है उनके रूप में किया जाता है, सेक्स वर्कर्स के रूप में महिलाओं को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है दूसरे देशों में। इसके अलावा ऑर्गन्स के लिए यानी कि आपके इंसानों के ऑर्गन्स के लिए इंसानों का ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है। तो इसी चीज को जागरूकता फैलाने के लिए इस दिन का उद्देश्य जो है मानव तस्करी पीड़ित से जो दुर्दशा के बारे में जागरूकता बढ़ाना, साथ ही साथ उनके अधिकारों को बढ़ाना और उनकी रक्षा करने के लिए यह दिवस प्रत्येक साल हम लोग 11 जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं। इस चीज को आपको ध्यान रखना है। ऑलराइट, चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं हमारे पहले सेगमेंट जो कि है हमारा बिहार न्यूज, यानी कि बिहार न्यूज से जुड़े हुए हम लोग हमारे Current Affairs को कवर अप करेंगे। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आप सबके सामने यह रहा। क्या है पहला question? In which category did Patna win a prize for the first time? Patna ने पहली बार किस श्रेणी में पुरस्कार जीता है? क्या यह शिक्षा उत्कृष्टता श्रेणी है? क्या यह स्वास्थ्य और कल्याण की श्रेणी है? क्या यह वाटर प्लस की श्रेणी है? क्या यह पर्यावरण स्थिरता की श्रेणी है? तो हाल ही में बिहार की राजधानी पटना ने पहली बार कौन से क्षेत्र में आपके पुरस्कार जीता है? फटाफट कमेंट बॉक्स में सब लोग अपना उत्तर दें। बहुत बढ़िया, जैसा कि मैं देख पा रहा हूं आप लोग बिल्कुल सही उत्तर दे रहे हैं सब लोग। और एक चीज का ख्याल रखें सारे के सारे लोग कि जरूर से जरूर आप लोग कोशिश करें उत्तर देने का। जब आप उत्तर देते हैं या तो दो ही चीजें होती है, या तो आप सही होते हैं या तो आप गलत होते हैं। सही होंगे बहुत अच्छी बात है, सही होंगे तो बहुत अच्छी बात है, गलत होंगे तो सही करने के लिए मैं आपको हूं और मैं आपको इस सेशन में आपके सही करूंगा। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, बहुत बढ़िया, सोनिका, आशुतोष जी, सुदर्शन जी, सुधांशु जी बहुत बढ़िया, जनक नंदी बहुत बढ़िया। चलिए आप लोग सब लोगों ने बिल्कुल सही उत्तर दिया। तो जवाब इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? तो जवाब इसका आपके हो जाएगा सी, यानी कि वाटर प्लस की कैटेगरी में, यानी कि हम लोग बात करते हैं तो पटना ने पहली बार आपके किस श्रेणी में पुरस्कार जीता है? तो वाटर प्लस की कैटेगरी में पटना ने अभी हाल ही में पुरस्कार आपके जीता है। अब क्या है खबर, आइए जरा देखते हैं। तो अगर हम लोग बात करते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 की रिपोर्ट थी और पहली बार वाटर प्लस की श्रेणी में पटना को यह अवार्ड मिलने जा रहा है। यह क्यों है? तो शहर को साफ सुथरा बनाने की दौड़ में पहला ये मतलब एक पहल है जिसमें जोन के बांटकर चला गया और 75 वार्डों को 19 जोन में बांटकर ऑपरेशन चकाचक, याद रखिएगा ऑपरेशन चकाचक कहां चलाया गया? तो पटना में। यह स्वच्छता से जुड़ा हुआ आपके अभियान है।
इसके अलावा साथ ही साथ जो स्वैपिंग मशीन और अन्य उपकरणों की मदद से सड़कों की सफाई और साथ ही साथ जो इसका जोन है इसमें बेसिकली क्या है, यहां लोग बरसों से कचरा फेंक रहे हैं, वहां चूड़ा दही लिट्टी चोखा पार्टी रंगोली नंबर दीपोत्सव मनाया जा रहा है, ताकि लोग जो है वहां पे, जैसे होता है ना आपके गली मोहल्ले गांव में एक ऐसी जगह जहां पे लोग हमेशा कचरा फेंकते हैं, तो उस जगह पे मतलब कि इस चीज को बचाने के लिए चीजें आपकी की जा रही है। साथ ही साथ स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में पहली बार पटना को वाटर प्लस की श्रेणी में चयनित किया गया है और 11 जनवरी को स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का रिजल्ट आएगा। इसमें पटना नगर की टीम जो है अवार्ड लेने के लिए दिल्ली में आई है और पहली बार जो वाटर प्लस की कैटेगरी है इसमें आपके पटना को यह अवार्ड जो है आपके दिया गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा वाटर प्लस। bpsc एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण, इसको ध्यान रखिएगा। यहां से क्वेश्चन जो है बनने के आसार आपके अच्छे खासे हो जाते हैं। रही बात पटना की, तो पटना से दो तीन पॉइंट को आपको ध्यान रखना है कि पटना सुनते ही आपके दिमाग में आना चाहिए कि पटना में आपको क्या मिलेगा। तो पटना में आपको मिल जाता है रिसर्च सेंटर। किसका रिसर्च सेंटर मिलता है? तो गंगेटिक डॉल्फिन का। गंगेटिक डॉल्फिन का आपके शोध केंद्र आपको कहां मिलेगा? तो गंगेटिक डॉल्फिन का शोध केंद्र आपको मिल जाता है पटना में। साथ ही साथ आपको पटना से एक और पॉइंट याद रखना है कि पटना में गंगा नदी सबसे लंबी यानी कि 99 किलोमीटर की है, इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। पटना से बिहार के टोटल 9 जिले सीमा साझा करते हैं, इस बात को भी आप लोगों को ध्यान रखना है। पटना से होकर के आपके राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर 1 क्रॉस करता है, इस बात को भी ध्यान रखना है। पटना शहर का पुराना नाम था पाटलिपुत्र, जिसकी स्थापना उदयन ने की और उससे पहले पाटलिग्राम नाम का एक किला था जिसको आपके अजातशत्रु ने बनाया, इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है और आपके एग्जाम के लिए यहां से पॉइंट्स जो है बन जाते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कितनी आंगनबाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं को बहाली का आश्वासन दिया है? अभी हाल ही में आपके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कितने आंगनबाड़ी सेविकाओं और साथ ही साथ आपके सहायिकाओं को आपके आश्वासन दिया है बहाली का? क्या ये अठारह हजार एक सौ बिरानवे, अठारह हजार दो सौ उन्नीस, अठारह हजार दो सौ एक, अठारह हजार दो सौ उनतीस? bpsc एग्जाम की हम लोग बात करते हैं तो इस प्रकार के जो फैक्ट्स जो है, factual data exam exactly number से आपके एग्जाम में बन जाते हैं, तो इसीलिए यह सारे पॉइंट जो है आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो अगर हम लोग बात करते हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अभी हाल ही में कितनी आंगनबाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं को बहाली का आश्वासन दिया है, तो इसका जवाब आप लोग बिल्कुल सही दे रहे हैं अठारह हजार दो सौ उनतीस। अब क्या है खबर? तो अलग-अलग कारणों से बेसिकली आपके आंगनबाड़ी सेविकाओं और साथ ही साथ आपके सहायिकाओं को कई बार आपके एकमुश्त हटाया जाता है और उनकी सेवा वापसी और साथ ही साथ मानदेय वृद्धि की मांग पर पिछले दिनों में बड़ा आंदोलन हुआ था और उस आंदोलन के बाद यह चीज क्लियर किया गया कि अठारह हजार दो सौ उनतीस जो आपके आंगनबाड़ी की सेविकाएं हैं उनकी बहाली जो है वापस से ली जाएगी। इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है। और एक और चीज आप लोग को ध्यान रखना है कि आंगनबाड़ी को लेकर के जगह जगह मतलब कि कहा जाए कि गांव के ग्रास रूट लेवल पे, जमीनी स्तर पर एक अवेयरनेस का जो एक कार्य कर रही है, उस कार्य के लिए भी इनको अभी हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा सम्मानित भी किया गया है। इस चीज को भी आप लोग को ध्यान रखना है। इसके अलावा आइए अगले बिहार के प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा राज्य नए साल में मिशन सुरक्षा शुरू कर रहा है? कौन सा ऐसा राज्य है जो अभी हाल ही में आपके मिशन सुरक्षा आपके शुरू कर रहा है? तो मिशन सुरक्षा की बात अगर हम लोग करते हैं तो मिशन सुरक्षा अभी हाल ही में कहां हो रहा है? तो मिशन सुरक्षा अभी हाल ही में आपके बिहार में हो रहा है। इस चीज को ध्यान रखना है। मिशन सुरक्षा की बात अगर हम लोग करें तो मिशन सुरक्षा क्या चीज से रिलेटेड है? तो मिशन सुरक्षा आपके रिलेटेड है क्या चीज से? तो यह आपके अपराध मुक्त राज्य, ध्यान रखिएगा, राज्य को अपराध मुक्त करना, राज्य को अपराध मुक्त करने से रिलेटेड है। इसके तहत आपके टॉप 200 जो मोस्ट वांटेड हैं आपके पूरे राज्य के, इनको इनका एक लिस्ट जारी किया गया और उसके तहत उनको जो है अगर उन पर कोई एफआईआर है तो उनकी जल्द से जल्द गिरफ्तारी आपके की जाएगी। इस बात को आपको ध्यान रखना है। हालांकि ये क्वेश्चन दूसरा था, इस क्वेश्चन का हिंदी ट्रांसलेशन दूसरा हो गया, पर चलिए मिशन सुरक्षा आया तो मैंने आप लोगों के साथ चर्चा भी कर लिया। बाकी क्वेश्चन है कि कौन सा ऐसा सिविल कोर्ट है जो पहली बार डिजिटल सिविल कोर्ट आपके बिहार में बना है? तो पटना, पूर्णिया, गया या मुजफ्फरपुर? तो सारे के सारे लोग इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। तो ऑब्वियस सी बात है इसका जवाब क्या हो जाएगा? पूर्णिया हो जाएगा। पूर्णिया बिहार का वह आपके सिविल कोर्ट है जो पहला सिविल कोर्ट है जो क्या हो गया है, तो जो आपके डिजिटलाइज हो गया है। अब डिजिटलाइज होने से क्या फायदा हो रहा है? तो डिजिटलाइज होने से जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, उन सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स को क्या कर दिया गया है, आपके सार्वजनिक कर दिया गया। और साथ ही साथ मतलब जिनकी जो जरूरत हो, सार्वजनिक कहने का मतलब कि आम लोगों के लिए नहीं, कोर्ट को जो भी जरूरत हो उसको आसानी से अब वो डॉक्यूमेंट का रेफरेंस लेके कर सकती हैं। इसके साथ ही साथ जो व्यवस्था थी वो आपकी अब सुदृढ़ और साथ ही साथ स्मूथ हो चुकी है। तो इसीलिए पहला आपके सिविल कोर्ट जिसको आपके क्या किया गया, तो जिसको आपके सार्वजनिक किया गया है, जिसको जिस, जो जिसको आपके डिजिटलाइज किया गया, उसको आप लोग को ध्यान रखना है। तो डिजिटलाइज आपके किसको किया गया है, तो डिजिटलाइज आपके किया गया है, आपके ध्यान रखिएगा, तो यह आपके किया गया है पूर्णिया को। It is important for exam, इसको आप लोग को ध्यान रखना है। बाकी अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन को अगर हम देखें तो पूर्णिया सिविल कोर्ट जो है बिहार का पहला डिजिटलाइज कोर्ट बना है और हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश विनोद चंद्रन ने शनिवार को बिहार के पहले डिजिटलाइजेशन और ई फाइलिंग सेंटरों का पूर्णिया जो है इसने उद्घाटन किया है। और इस प्रोजेक्ट को अगर हम लोग देखते हैं तो पूरे के पूरे बिहार भर में आपके लागू किया जाएगा। चीफ जस्टिस ने साथ ही साथ इसके लेकर के कहा है कि वकीलों का आह्वान किया और माइंडसेट बदलिए और फिर डिजिटलाइजेशन आसान हो जाएगा। इस पहल की इन्होंने अभी हाल ही में आपके क्या की है, तो शुरुआत की है। इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है।
इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं तो डिजिटलाइजेशन होने से न्यायालय जो है पेपरलेस हो जाएगा और सारे कागजात जो है एक जगह आपके प्राप्त हो जाएंगे और जितने भी न्याय के व्यवस्था कागजात हैं एक क्लिक पर कंप्यूटर पे आपके मिल जाएंगे। इस चीज को आप लोग को ध्यान रखना है। यह तो रही बात आपके बिहार के Current Affairs की। अब हम लोग बात करते हैं आज के नेशनल न्यूज की, यानी कि राष्ट्रीय खबरें जो हमारे खबरों में रही है, सुर्खियों में रही है। हम लोग अब बात करते हैं हमारे आज के राष्ट्रीय खबरों की तरफ, यानी कि नेशनल न्यूज की तरफ। तो आइए, पहला क्वेश्चन आप सबके सामने हमारे राष्ट्रीय खबर का क्या है, तो पर्यटन मंत्रालय ने किस योजना के तहत चिल्का झील में प्रशिक्षण आयोजन आयोजित किया? अभी हाल ही में पर्यटन मंत्रालय ने कौन सी योजना के तहत आपके चिल्का झील में प्रदर्शित आपके प्रशिक्षण जो है आयोजन करता है? पर्यटन मंत्रालय किस योजना के तहत चिल्का झील में आपके प्रशिक्षण जो है यह आपके आयोजित करता है? क्या ये स्वच्छ भारत अभियान है, अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना है, कौशल भारत पहल है, या फिर हरित भारत मिशन? इस प्रश्न का आपके सही उत्तर हो जाएगा। तो सारे के सारे लोग जवाब दीजिएगा, पर्यटन मंत्रालय जो है किस योजना के तहत आपके चिल्का झील में प्रशिक्षण जो है यह आपके आयोजित कर रहे हैं? सारे के सारे लोग इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। क्या ये आपके स्वच्छ भारत अभियान, Amrit Dharohar capacity builder scheme, Amrit Dharohar क्षमता निर्माण योजना, कौशल भारत पहल या फिर हरित भारत मिशन? बहुत बढ़िया, सारे के सारे लोग जवाब दीजिए, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो सारे के सारे लोग दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर आपके क्या हो जाएगा? तो अगर हम लोग बात करते हैं इस प्रश्न के सही उत्तर के बारे में, तो इस प्रश्न का आपके सही उत्तर हो जाएगा पर्यटन मंत्रालय ने किस योजना के तहत चिल्का झील में प्रशिक्षण आयोजित किया है, तो जवाब इसका हो जाएगा अमृत धरोहर आपके कैपेसिटी बिल्डिंग स्कीम, इसको ध्यान रखना है। अब अमृत धरोहर कैपेसिटी बिल्डिंग स्कीम जो है, अमृत धरोहर क्षमता पहल जो है, देश भर में जो रामसर स्थल है, इन रामसर स्थल की जो आपकी प्रकृति पर्यटन क्षमता का जो दोहन है, यानी कि इसका जो एक्सप्लॉइट हम लोग कर रहे हैं, उसके स्थानीय समुदाय के लिए आजीविका के अवसर को बढ़ाने में मदद करेगी। इसके अलावा हम लोग अगर बात करते हैं तो यह भारत का अगर चिल्का लेक की बात करते हैं तो भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा तटीय लगून है। और दुनिया का अगर पूछा जाए तो दुनिया का हम लोग दूसरा हम लोग कहते हैं, और पहला क्या है दुनिया का, तो न्यू कैलेडोनिया बैरियर रीफ के बाद दुनिया का सबसे बड़ा लगून के रूप में भी हम इसको जानते हैं। इसके साथ ही साथ जब हम लोग बात करते हैं चिल्का लेक की, इसके साथ ही साथ जब हम लोग बात करते हैं आपके चिल्का लेक की, तो चिल्का लेक आपके कहां पाया जाता है, कहां पे है, तो यह आपके उड़ीसा में नजर आ जाता है। साथ ही साथ यह आपके भारत का पहला रामसर साइट, साथ ही साथ यह भारत का पहला जो है रामसर साइट है, इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है। तो भारत का पहला रामसर साइट जो है यह आपको नजर कौन सा आ जाता है, तो भारत का पहला रामसर साइट जो है यह आपको नजर आ जाता है, यही आपके चिल्का लेक।
चिल्का लेक को रामसर साइट का दर्जा कब दिया गया था? तो 1981 में आपके चिल्का लेक को रामसर साइट का दर्जा दिया गया था। इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यहां से प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। यानी कि ये जो है आपका पहला रामसर साइट का दर्जा जो है इसको आपके दिया गया था। साथ ही साथ एक दो पॉइंट को और यहां पे आप लोग को ध्यान रखना है कि जब भी चिल्का लेक की बात होगी तो चिल्का लेक आपके क्या है, तो एक ब्रिकिश वाटर झील है, यानी कि आपके खारे पानी का झील है। इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है। और जब रमा साइट की, रामसर साइट की बात होगी तो इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है कि पूरे भारतवर्ष में टोटल आपके 75 रामसर साइट्स आपको नजर आ जाते हैं, जिसमें से हमारे बिहार में भी एक रामसर साइट है जो कि थर्टी एट्थ नंबर का रामसर साइट है, और वो कौन सा है, तो वो है आपके कंवर ताल, यानी कि कंवर ताल जो है ये आपके थर्टी एट्थ नंबर का रामसर साइट हमारे यहां नजर आ जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा उद्घाटन अंतर्देशीय जलमार्ग विकास प्रशिक्षण की बैठक का आयोजन जो है यह आपके कहां किया जाएगा? सारे के सारे लोग इस प्रश्न का उत्तर देंगे कि अभी हाल ही में भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा उद्घाटन, जिसका नाम क्या है, अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की बैठक जो है यह कहां आपके आयोजित की जाएगी? क्या ये मुंबई में की जाएगी, क्या ये कोलकाता में की जाएगी, चेन्नई में की जाएगी या दिल्ली में, दिल्ली में की जाएगी? सारे के सारे लोग जवाब दीजिएगा फटाफट। क्या हो जाएगा? सारे के सारे लोग जवाब दे, what is the right answer. तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं ज्यादातर लोगों का रुझान जो है मतलब कि बी की तरफ जा रहा है, कोलकाता की तरफ जा रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। एक बार सब लोग फटाफट जवाब दीजिए। बहुत बढ़िया, सब लोग को गुड मॉर्निंग है। फटाफट सब लोग जुड़ जाइए और सारे के सारे लोगों का स्वागत है क्लास में। फटाफट जुड़ जाइए और क्लास को भी एक बार जरा शेयर कर दे, करने का, कर भी दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो जवाब दोस्तों इसका क्या हो जाएगा कि भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा उद्घाटन किया गया है अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की बैठक कहां आयोजित की जाएगी? तो यह जो है आपके कोलकाता में इसका आयोजन आपके होगा, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। और अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की स्थापना 2023 में भारत सरकार द्वारा की गई थी, इस चीज को आप लोगों को ध्यान रखना है। और अब यह है क्या, इसका उद्देश्य क्या है? तो राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सक्रिय भागीदारी के साथ बेहतर कार्गो दक्षता, बेहतर जो कार्गो दक्षता, साथ ही साथ यात्री आवाजाही और नदी कूच पर्यटन के लिए अंतर्देशीय जलमार्ग और संबंधित अंतर्देशीय जल परिवहन परिस्थिति का आपके तंत्र जो है इसका एक व्यापक विकास के रूप में किया गया है। इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है और यह आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा। इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? तो कोलकाता में भी हाल ही में भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा उद्घाटन जो है अंतर्देशीय जलमार्ग विकास प्राधिकरण जो है इसकी बैठक का आयोजन कहां पे? तो कोलकाता में किया गया है। इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है। कोलकाता सुनते ही आना चाहिए कि कोलकाता में आपको कौन सा सीपोर्ट मिलता है, तो कोलकाता में आपके श्यामा प्रसाद, ध्यान रखिएगा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी आपके पोर्ट नजर आ जाता है, इस बात को भी ध्यान रखना है। टोटल भारत में मेजर पोर्ट की संख्या अगर पूछी जाए तो तेरह जो है टोटल भारत में आपके मेजर पोर्ट्स की आपकी संख्या है, इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है और आपके एग्जाम में यहां से प्रश्न जो है बन जाते हैं और डायरेक्टली आ जाते हैं। ऑलराइट, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, किसी सरकारी योजना ने Indian school of business Hyderabad में पब्लिक पॉलिसी डायलॉग 2024 के दौरान अपनी इनोवेशन सैंडबॉक्स प्रस्तुति के लिए सर्वश्रेष्ठ इनोवेशन पुरस्कार जीता है। अभी हाल ही में आपको जवाब देना है कि कौन सी सरकारी योजना ने Indian school of business Hyderabad में पब्लिक पॉलिसी डायलॉग 2024 के दौरान अपनी इनोवेशन सैंडबॉक्स प्रस्तुति के लिए सर्वश्रेष्ठ इनोवेशन पुरस्कार जीता है। क्या ये प्रधानमंत्री आवास योजना ने, ये सरकार पूछ रहा है कि कौन सी सरकारी योजना है जिसने आपके Indian school of business Hyderabad में पब्लिक पॉलिसी डायलॉग 2024 के दौरान अपनी इनोवेशन सैंडबॉक्स प्रस्तुति के लिए सर्वश्रेष्ठ इनोवेशन पुरस्कार जीता है। प्रधानमंत्री आवास योजना, आयुष्मान भारत, स्वामित्व योजना या फिर स्वच्छ भारत अभियान। क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर? सारे के सारे लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए कि अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए कि किस सरकारी योजना ने Indian school of business Hyderabad में पब्लिक पॉलिसी डायलॉग 2024 के दौरान अपनी इनोवेशन आपके सेट बॉक्स प्रस्तुति के लिए सर्वश्रेष्ठ इनोवेशन पुरस्कार जीता है। जवाब दीजिएगा सारे लोग। स्वामित्व योजना लगा रहे हैं सब लोग। चलिए, अगर आप स्वामित्व योजना लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है। अब स्वामित्व योजना है क्या? तो पंचायती राज मंत्रालय की स्वामित्व योजना जो है एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है और पूरी तरह से केंद्र सरकार द्वारा वित्त घोषित यानी केंद्र सरकार द्वारा फाइनेंशियली योजना है और जिसने भारत में ग्रामीण समुदाय के सशक्तिकरण में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया है, इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है। साथ ही साथ यह योजना जो है भूमि पार्सल का सटीक सीमांकन सुनिश्चित करती है, जिससे विवादों को कम किया जाता है और व्यक्तियों को अधिकारों के संपत्ति रिकॉर्ड यानी कि स्वामित्व संपत्ति कार्ड जो है प्रदान किए जाते हैं। इस चीज को ध्यान रखना है। और ये जो है आपके केंद्र सरकार द्वारा आपके फुल्ली फाइनेंस्ड आपको नजर आ जाएगी। और स्वामित्व स्कीम की बात हम लोग करते हैं तो यह स्कीम जो है प्रोवाइड जो है प्रॉपर्टी राइट्स जो रूरल इनहेबिटेंट जो ग्रामीण में रहते हैं उनको, और ड्रोन से सर्वे करके जो मैपिंग एक्यूरेसी ऑफ 5 सेंटीमीटर तक का किया जाएगा। यह स्वामित्व योजना जो है इस चीज को ध्यान रखना है। बाकी पंचायती राज की बात होगी तो याद रखिएगा यह पंचायती राज दिवस के दिन लॉन्च किया गया था, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को प्रत्येक वर्ष हम लोग पंचायती राज दिवस मनाते हैं।
पंचायत की बात होगी तो याद रखिएगा हमारे अनुसूची में ग्यारहवीं अनुसूची में आ जाता है। हमारे कौन से भाग में, तो भाग 9 में पंचायत आ जाता है। अनुच्छेद की बात होगी तो 243 से 243 ओ तक के बीच का जो अनुच्छेद है यह डील करता है आपके पंचायत से। साथ ही साथ डीपीएसपी में भी है, तो DPSP directive principle of state policy में आर्टिकल नंबर 40 में आपको पंचायत नजर आ जाएगा। तो इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है और आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, एआई वॉइस क्लोनिंग तकनीक से जुड़ी प्राथमिक चिंताओं में से एक क्या है? What is the one of the primary concern associated with AI voice cloning technology? अभी हाल ही में जो artificial intelligence voice cloning technology है, यानी कि जो आपके कृत्रिम बुद्धिमत्ता से जो आपकी आवाज की कॉपी की जाती है, उस आवाज की कॉपी को लेकर के जो नए वीडियोज या फिर बहुत सारे नए इनोवेशन आइडियाज क्रिएट किए जाते हैं, इसको लेकर के एक जबरदस्त कंसर्न है, एक जबरदस्त चिंता है। आपको जवाब देना है कि एआई वॉइस क्लोनिंग तकनीक से जुड़ी प्राथमिक चिंताओं में से एक क्या है? क्या आवाज आधारित जो अनुप्रयोग में बेहतर पहुंच, संचार में उन्नत सुरक्षा उपाय, घोटाले और धोखाधड़ी गतिविधि का प्रसार, या फिर आपके प्राकृतिक भाषा आपके प्रसंस्करण में प्र, आपके प्रगति। अभी हाल ही में यह कंसर्न में रहा है और खासकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुनते ही अगर कंसर्न चिंता की बात आती है तो एक चीज, एक कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में आता है जिसको हम लोग कहते हैं डीप फेक। डीप फेक में बेसिकली किया क्या जाता है कि किसी का शरीर किसी का चेहरा मिला करके एक वीडियो की जाती है और इससे बहुत ज्यादा नुकसान भी पहुंचता है। तो अभी हाल ही में आपको जवाब देना है कि एआई वॉइस क्लोनिंग तकनीक से जुड़ी प्राथमिकता चिंताओं में से एक क्या है? क्या आवाज आधारित अनुप्रयोग में बेहतर पहुंच, संचार में उन्नत सुरक्षा उपाय, घोटाले और धोखाधड़ी गतिविधि का प्रसार, या प्राकृतिक भाषा आपके प्रसंस्करण में प्रगति? सारे के सारे लोग जवाब दीजिएगा। तो दोस्तों इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा स्कैम्स एंड जो फ्रॉड है वो चीजें होती है उसको लेकर के कंसर्न है। अब क्या है? तो अभी हाल ही में आपके मार्केट यूएस की एक रिपोर्ट से पता चला है कि जो वॉइस क्लोनिंग है, यानी कि आवाज की जो कॉपी की जाती है, इसका वैश्विक व्यापार 2022 में 1.2 मिलियन डॉलर का है और 15.15 से 40 फीसदी के ऊपर सीएजीआर के साथ 2032 तक लगभग 5 मिलियन डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। अब इसको लेकर के कंसर्न क्या है? तो सिक्योरिटी, साइबर क्राइम, साथ ही साथ आपके इसका दुरुपयोग करके, खासकर हमारे यहां पॉलिटिक्स में किसी को डिफेम करने के लिए इसका दुरुपयोग किया जाता है, तो इसी को लेकर के कंसर्न है। और भारत का जो मेजर टारगेट है एआई वॉइस क्लोन स्कैम का, वह यह है कि एक रिपोर्ट टाइटल किया गया है artificial impostor published in May last year, जो कि 45% of surveyed Indians have either been a victim और knew someone who has fallen prey. इसमें यह क्या क्या किया गया है कि ये जो आवाज क्लोनिंग के कारण 47% भारतीय या तो विक्टिम स्वयं है या किसी विक्टिम को जानते हैं, और ये जो है आपके जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जो वॉइस क्लोनिंग होती है उसका एक दुरुपयोग हमें हमारे समाज में देखने को नजर आता है। साथ ही साथ जो नंबर्स है ये ऑलमोस्ट ट्वाइस है द ग्लोबल एवरेज ऑफ 25, और भारत की बात करते हैं तो पूरी दुनिया भर में 25% और हमारे यहाँ भारत में 47% है, जो कि लगभग आपके दोगुना है। इनफैक्ट अगर हम लोग बात करते हैं भारत जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ विक्टिम जो है, जितने भी वॉइस स्कैम हुए हैं उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ विक्टिम का भारत जो है आपके शिकार हुआ है। इस चीज को आप लोग को ध्यान में रखना है। ऑलराइट, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट वीर गाथा के तीसरे संस्करण का फोकस क्या है? अब वीर गाथा क्या है? तो वीर गाथा की जब हम लोग बात करते हैं तो यह आपके 26 जनवरी को लेकर के अभी है। इसमें वीर गाथा में जितने भी हमारे वीर महापुरुष, साथ ही साथ स्वतंत्रता सेनानी या ऐसे लोग जिनके बलिदानों को हम याद करते हैं, उन्हीं के बलिदानों की गाथा लिखी जाती है, एक कंपटीशन टाइप समझ लीजिए। तो इसका अभी हाल ही में आपके वर्जन नंबर 3 है, तीसरे संस्करण है, और इसका तीसरा संस्करण में क्या है, क्या फोकस किया गया है? क्या पर्यावरण संरक्षण पहल किया गया है, गणतंत्र दिवस समारोह, राष्ट्रीय बुनियादी ढांचा विकास परियोजना या साइबर सुरक्षा जागरूकता अभियान? आप लोग सब लोग को जवाब देना है कि what is the main focus of the third edition of project Veer Gatha. Project Veer Gatha के तीसरे संस्करण का फोकस क्या है? इन्वायरमेंटल कन्वर्जन इनिशिएटिव, पर्यावरण संरक्षण पहल, गणतंत्र दिवस समारोह, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट या साइबर सुरक्षा जागरूकता अभियान। सारे लोग जवाब दीजिएगा। हालांकि 26 जनवरी लिखे हैं तो इससे आप लोग सब <laughs> समझ चुके होंगे। तो जवाब क्या होगा? गणतंत्र दिवस समारोह जो है इस प्रश्न का आपके सही उत्तर हो जाएगा। तो प्रोजेक्ट वीर गाथा के तीसरे संस्करण का फोकस है वो आपके गणतंत्र दिवस समारोह है, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। या आपके रक्षा मंत्रालय और साथ ही साथ शिक्षा मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है जो दोनों मिलकर के आपके एक संयुक्त पहल देती है, और 13 जुलाई 2023 को आजादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में लॉन्च किया गया था। और सुझाए गए जो विषय है उसमें अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता संग्राम में आदिवासी विद्रोहों की महत्वपूर्ण भूमिका भी शामिल है। और ये वीर गाथा बेसिकली आपके रक्षा मंत्रालय और शिक्षा मंत्रालय की संयुक्त पहल है, जिसमें आपके जो हमारे गौरवान्वित इतिहास के क्षण और गौरवान्वित पुरुष या गौरवान्वित महिला या गौरवान्वित व्यक्ति जो है, पुरुष महिला में कोई भी हो, उनकी गाथाओं के बारे में बताया जाता है, लिखा जाता है, समझाया जाता है। और ये जो है अभी हाल ही में इस बार का फोकस क्या है? Republic day celebration.
इस बार के रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन हमारा 75वां रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन है और इस बार जो मुख्य अतिथि के रूप में आपके आ रहे हैं वो आपके फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर इमैनुअल मैक्रोन जो है, मैक्रॉन जो है यह आपके मुख्य अतिथि के रूप में हमारे 75वें रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन के रूप में आ रहे हैं। पिछले साल कौन आए थे? तो पिछले साल आपके इजिप्ट के राष्ट्रपति आए थे और इस बार आपके प्रधानमंत्री आ रहे हैं फ्रांस के इमैनुअल मैक्रोन जो है वो आपके आ रहे हैं इस बार के हमारे मुख्य चीफ गेस्ट के रूप में। इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है और यहां से आपके क्वेश्चन बनने के आसार जो है अच्छे खासे हो जाते हैं। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बिहार के अलावा लैंसेट अध्ययन में लड़कियों में बाल विवाह के कुल बोझ के आधे से अधिक योगदान देने वाला अन्य तीन राज्य की पहचान कीजिए। कौन से ऐसे अन्य तीन राज्य हैं जिन तीन राज्यों में यह कहा जाता है कि भाई जो बाल विवाह है उस बाल विवाह के केसेस आपको बिहार एक है, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी कि टॉप चार जो ऐसे राज्य हैं जिसमें अगर देखा जाए लगभग आपके आधे से ज्यादा, ठीक है, आधे से ज्यादा, मोर देन हाफ, मतलब आधे से ज्यादा, 50% से ज्यादा बाल विवाह इन्हीं चार राज्यों में देखने को नजर आते हैं बिहार के अलावा। ऑप्शन है आपके पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, केरल, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आसाम, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। सारे लोग जवाब दीजिएगा। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, हालांकि क्वेश्चन हम पहले भी पूछे ही थे, जैसा कि मैं देख पा रहा हूं जवाब क्या हो जाएगा, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र जो है इस प्रश्न का आपके सही उत्तर हो जाएगा। बिहार, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र को अगर हम मिला देते हैं तो इन्हीं चार राज्यों को मिला करके मोटा मोटी पूरे जो आपके पूरे भारतवर्ष में जो बाल विवाह होती है उसका 50% यहीं पे आपके नजर आ जाता है। बाल विवाह का बहुत सारा नुकसान है, साथ ही साथ सबसे पहले लैक ऑफ एजुकेशन, शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षित नहीं हो पाते हैं ना पुरुष ना महिलाएं। इसके अलावा आपके वह बायोलॉजिकली भी तैयार नहीं होते हैं और इन्फेंट मोर्टालिटी रेट जो है यह काफी ज्यादा हमें देखने को नजर आती है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं डोमेस्टिक वायलेंस यानी कि घरेलू हिंसा के वह शिकार भी होते हैं। इसके अलावा फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके कैपेसिटी से बियॉन्ड हो जाती है। इसके अलावा मैटरनल इन्फेंट मोर्टालिटी रेट भी आपके बढ़ जाता है, बच्चे को जन्म देने के दौरान जच्चा और बच्चा में से किसी एक की मृत्यु, स्वस्थ बच्चा नहीं हो पाता है। तो ऐसी समस्याएं हमें देखने को मिली है। इसके अलावा राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पांच दो हजार उन्नीस इक्कीस के अनुसार चौबीस से बीस से चौबीस वर्ष की आयु की महिलाएं जिनकी शादी 18 वर्ष के कम उम्र से पहले हुई, शहरी क्षेत्रों में 14.7 और ग्रामीण क्षेत्रों में 27% आपको नजर आती है। वहीं 15 से 19 की आयु की बात हम लोग करते हैं, जो सर्वेक्षण के समय पहले से ही मां थी या गर्भवती थी, शहर में 3.8 और 7.9 आपके ग्रामीण क्षेत्र में। इस चीज को आप लोग को ध्यान में रखना है। ऑलराइट, तो चलिए ये था हमारा नेशनल न्यूज। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे न्यूज के अगले सेगमेंट की तरफ, जो कि है हमारा अंतर्राष्ट्रीय खबर यानी कि हमारा इंटरनेशनल न्यूज विथ एमसीक्यूज। आइए अगले खबर की तरफ बढ़ते हैं।
हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय खबर से है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा मंजूर दिए गए पृथ्वी कार्यक्रम का मुख्य फोकस क्या है? अभी हाल ही में पृथ्वी कार्यक्रम, पृथ्वी इनिशिएटिव एक प्रोग्राम है, पृथ्वी प्रोग्राम रिसेंटली आपके यूनियन कैबिनेट के द्वारा आपके में किया गया, लॉन्च किया गया है। इसका मेन फोकस क्या है? अंतरिक्ष पर्यटन पहल, मॉरिशस के साथ पृथ्वी अवलोकन और उपग्रह परियोजना, साइबर सुरक्षा प्रगति या पानी के भीतर आपके अवशेषण परियोजना। अभी हाल ही में, अभी हमने कुछ दिन पहले भी एक खबर को देखा था कि मॉरिशस के साथ छोटे मिसाइलों को लेकर के भारत और मॉरिशस आपके साइन कर रहा है। और अभी हाल ही में आपके केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी दिए गए पृथ्वी कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य आपको क्या देखने को नजर आता है? तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपका कांटा बी की तरफ जा रहा है तो मोर और लेस आप सही हैं कि आपके मॉरिशस के साथ एक अर्थ ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट प्रोजेक्ट को लॉन्च करना, पृथ्वी विज्ञान के तहत विभिन्न विषयों को एकत्रित करके, इकट्ठा करके, खासकर बहु विषय अनुसंधान को बढ़ावा देने का वादा करता है, जिसमें आपके मौसम यानी कि सीजन, जलवायु, क्लाइमेट, समुद्र विज्ञान, ओशनोग्राफी, क्रस्टोग्राफिक अध्ययन यानी कि जो आपके क्रस्ट का अध्ययन, भूकंप विज्ञान, टिकाऊ संसाधन उपयोग, महत्वपूर्ण चुनौतियों का समाधान करना आपके किया गया है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं, इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं, एक एमओयू अभी आपके हाल ही में साइन हुआ था, एक आपके इकम्पस फाइव ऑनगोइंग जो आपके स्कीम थी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ के, वो आपके कौन-कौन थी? Atmosphere and climate research modelling observating system, जिसको हम लोग एक्क्रॉस कह रहे हैं, open sea modelling application resource and technology O smart, या polar science cryosphere research centre PACER, और सिस्मोग्राफी। और इसके अलावा हम लोग अगर बात करते हैं आपके सिस्मोग्राफी एंड आपके geo science सेग and research education training and outreach, जिसको हम लोग कहते हैं रीच आउट, इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है। ऑलराइट, चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। भारत और गयाना गणराज्य के बीच केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित समझौता ज्ञापन क्या है? सबसे पहले भी हाल ही में एक एमओयू साइन हुआ है। एमओयू क्या होता है? तो memorandum of understanding, memorandum of understanding यह क्या है? तो एक समझौता है, और इसी का अगर अगला रूप किसी एग्रीमेंट में आ जाता है उसको हम लोग कह देते हैं एमओए, मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट। तो अभी हाल ही में भारत और गयाना गणराज्य के बीच केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित समझौता ज्ञापन का विषय क्या है? क्या एग्रीकल्चर कॉर्पोरेशन, क्या hydrocarbon sector corporation, space exploration collaboration या मैरीटाइम सिक्योरिटी पार्टनरशिप? अभी हाल ही में भारत और गयाना, गयाना एक देश है जो कि आपके दक्षिण अमेरिका, साउथ अमेरिका का एक देश है, ब्राजील के पास आपको नजर आ जाएगा, ब्राजील के आपके ऊपर, यानी कि नॉर्थ साउथ अमेरिका में आपको नजर आ जाता है, मतलब साउथ अमेरिका महादेश में साउथ अमेरिका के नॉर्थ की तरफ आपको नजर आ जाता है, ब्राजील से ऊपर आपको। तो अभी हाल ही में भारत और गयाना गणराज्य के बीच कौन सा ऐसा एमओयू साइन हुआ है, किस चीज पर? कृषि सहयोग को लेकर के, हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग को लेकर के, अंतरिक्ष अवशेषण सहयोग के लेकर के, या समुद्री सुरक्षा साझेदारी के रूप में अभी हाल ही में साइन हुआ है। आपको जवाब देना है क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं कि जवाब इसका क्या हो जाएगा, हाइड्रोकार्बन सेक्टर कॉर्पोरेशन जो है इस प्रश्न का आपके सही उत्तर हो जाएगा। अभी हाल ही में समझौता ज्ञापन में हाइड्रोकार्बन क्षेत्र की संपूर्ण मूल्य श्रृंखला शामिल है, जिसमें आपके गयाना से कच्चे तेल की आपके सोर्सिंग, गयाना से अवशेषण और उत्पादन, इस क्षेत्र में भारतीय कंपनी की भागीदारी, कच्चे तेल का शोधन, क्षमता निर्माण, द्विपक्षीय व्यापार को मजबूत करने के क्षेत्र में सहयोग, साथ ही साथ प्राकृतिक गैस क्षेत्र में सहयोग, गयाना में तेल और प्राकृतिक गैस के नियमित ढांचे के विकास में सहयोग, और जैव ईंधन सहित आपके स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र के साथ साथ आपके सौर ऊर्जा आदि सहित जो आपके रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है उसमें आपका सहयोग। इसके अलावा भारत ने आपके 2070 तक टारगेट लिया है कि वह क्या करेगा, तो वह आपके zero carbon emission, zero carbon emission का आपके टारगेट लिया है। भारत कब तक का टारगेट लिया है, तो याद रखिएगा कि जीरो कार्बन एमिशन का जो भारत टारगेट लिया है 2070 तक लिया है, और 2070 तक आपके शून्य कार्बन उत्सर्जन जो है इसको, इस लक्ष्य को प्राप्ति करने का भारत टारगेट लिया है। इस चीज को आप लोग को ध्यान रखना है और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके बन जाते हैं। ऑलराइट, क्लियर है सब लोग को? आइए इसके अलावा एक गुड न्यूज भी आप लोग को देना चाहेंगे। आप लोग से मतलब कि हम लोग आने वाले हैं मिलने के लिए जल्द ही। कहां पे आपको पता है, आप लोग से मिलने वाले के आने के लिए हम लोग जल्द ही है मुजफ्फरपुर में। इस चीज को आप लोग को ध्यान रखना है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ ही साथ दिया गया होगा आपके लिंक। इस लिंक में जो सीट्स हैं वो लिमिटेड है, तो अगर आपको हमसे मुलाकात करनी है मुजफ्फरपुर शहर में तो तैयार हो जाएगा। डेट मैं आप लोग को बता देता हूं कि डेट आखिर कब है, कब आप लोग को आना है, कहां आना है। मैं आप लोग को बता देता हूं मुजफ्फरपुर में आना है, ठीक है। मैं आपको एग्जैक्ट डेट बता देता हूं कि आखिर एग्जैक्ट डेट जो है वो आपके कब से है। तो एग्जैक्ट डेट की हम लोग अगर बात करते हैं दोस्तों, तो एग्जैक्ट डेट जो आपका है वो आपके कब से है, कहां पे है, तो इसकी बात अगर हम लोग करें तो आपके मुजफ्फरपुर के आपके, अ, कलमबाग रोड स्थित आपके बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर में आप सबके लिए हम 16 जनवरी से 10 बजे ऑनवर्ड्स, 16 जनवरी 10 बजे ऑनवर्ड से हम आप सबके साथ आ रहे हैं, तो तैयार हो जाइएगा 16 जनवरी 10 बजे, याद रखिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जाकर के अपने सीट को फिल कर दीजिए और हमारी टीम आप सबको, आप सबके सामने मिलने, आप सबसे बात करने, क्योंकि ऑनलाइन कैमरे पे तो हम हमेशा मिलते रहे हैं, लेकिन आप सबसे एक रियलिटी में मिलने के लिए हम लोग 16 जनवरी को आ रहे हैं। तो कहीं पे भी आप बिहार है या बिहार के आसपास, मुजफ्फरपुर के आसपास है, तो बिहार यूनिवर्सिटी में आइए, मिलते हैं, करते हैं एक जबरदस्त शुरुआत तैयारी को लेकर के। सत्तरवीं को पार कर देना है, सत्तरवीं को इस बार फतेह कर देना सत्तरवीं bpsc एग्जाम को। तो उसी को मद्देनजर रखते हुए एक बहुत ही सुंदर सा हम लोग एक सेमिनार एक कंडक्ट करा रहे हैं, तो आइएगा जरूर, मिलेगा जरूर हम लोग के साथ। बाकी जवाब दीजिएगा कि नवंबर से लाल सागर में मालवाहक जहाजों पर सिलसिलेवार हमलों के लिए कौन जिम्मेवार है जिससे स्वेज नहर के माध्यम से एशिया को यूरोप से जोड़ने वाला समुद्री मार्ग जो है असुरक्षित हो गया है? क्या ये सोमाली समुद्री डाकू है, यमन की हैथी आपके है, या फिर आपके मिलिशिया है, या ईरानी रिवॉल्यूशनरी गार्ड है? या होता क्या था दोस्तों कि पहले जो था हम लोग आपके इस वाले रास्ते यानी कि स्वेज नहर से होते हुए जाते थे, लेकिन अब क्या हो रहा है कि इस पूरे के पूरे एरिया में काफी ज्यादा परेशानी हमें हो रही है। क्या परेशानी हो रही है? तो अब यहां पे हाउती जो है यमन के ग्रुप, ये मतलब कि हमारे शिप्स को कभी अटैक कर रहे हैं या फिर इस रूट को खराब कर रहे हैं, तो अब ऐसे घूम करके जाना पड़ा है, जिसके कारण क्या नुकसान हो रहा है, कॉस्टिंग बढ़ रही है, समय लग रहा है। तो इसी को रखते हुए अभी हाल ही में भारत सरकार ने सऊदी अरब से भी बात किया था और इसके कारण ये रूट जो है हाउती जो मिलिटेंट आपके है, इसके कारण काफी ज्यादा परेशानी से गुजर रहा है यह क्षेत्र और काफी ज्यादा समस्या से गुजर रहा है। इस चीज को भी आप लोग को ध्यान में रखना है। तो इस तरीके से हमारा इंटरनेशनल न्यूज भी हुआ खत्म। अब हम लोग बात करते हैं हमारे अगले सेगमेंट जो कि हमारा एडिटोरियल सेगमेंट है। यह क्या है? तो आज इस एडिटोरियल सेगमेंट हम लोग बात करेंगे भारत रूस ties, the art of diplomacy. ये एडिटोरियल सेक्शन मैं रेगुलर आप लोग के लिए इसलिए लाता हूं ताकि आप लोग जितने भी लोग हैं जो खासकर हिंदी माध्यम के बच्चे हैं, उनको काफी दिक्कत होती है अंग्रेजी अखबार को पढ़ने समझने में, तो मैं उसको समझा देता हूं ताकि आप उसको जा करके एक बार अखबार को पढ़ लें। तो इंडियन रशिया टाई यानी कि आर्ट ऑफ डिप्लोमेसी, इसमें भारत के विदेश मंत्री ने हालिया में मास्को की यात्रा की। अभी हाल ही में आपने एक खबर भी मैंने कराया था कि जयशंकर ने, जयशंकर आपके, आपके एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो रूस की यात्रा पर है और संबंधों के ढांचे में काफी महत्वपूर्ण है, उसी को लेकर के एडिटोरियल था जो स्थापित विशेष विशेषाधिकार प्राप्त समझौता है। इसके कंसर्न के लिए अगर हम लोग बात करते हैं तो उभरते जो आजकल का जियोपॉलिटिक्स जो है, खासकर अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों को लेकर के, द्विपक्षीय मामलों को लेकर के, उसके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण भागीदारी के रूप में हमें यह देखने को नजर आता है। इसके अलावा भारत और रूस का बहुत ही गहरा नाता है। अगर हम लोग बात करते हैं भारत हथियार लेने के मामले में पूरे उन्नीस सौ बिरानवे से 2001 तक के समय में पैंसठ फीसदी जो भारत हथियार है वह केवल और केवल रूस से ही आपके लिया था।
साथ ही साथ अभी हाल ही में कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है रूस की तकनीकी सहायता से तमिलनाडु में बनाया जा रहा है, ये ध्यान रखिएगा। कुडनकुलम परमाणु जो है यह कहां बनाया जा रहा है? तमिलनाडु में, ठीक है। कुडनकुलम एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, कुडनकुलम परमाणु परमाणु जो है आपके पावर स्टेशन कहां बनाया जा रहा है? तमिलनाडु में। किसकी सहायता से? रूस की सहायता से। और भारत जो है, रूस जो है इंडिया का सातवां सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर, व्यापारिक आपके दावे, व्यापारिक जो आपका पार्टनर है, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। इसके अलावा साथ ही साथ चीन का जो पराक्रम बढ़ रहा है, इस चीज को भी डाइल्यूट करने के लिए, क्योंकि चीन और रूस जो है जो मतलब आपस में दोस्त है, तो वहां पे हम अगर जाएंगे तो भाई चीन को जो आपके अटैक या चीन जो सीमा विवाद है उस चीज को लेकर भी काफी मुद्दों पे यहां पे बात हुई है। तो ऐसे मुद्दों को मद्देनजर रखते हुए काफी अच्छा सा सुंदर सा आर्टिकल है, आपके एडिटोरियल है India Russia the art of diplomacy, इसको आप लोग को जरूर पढ़ना है। और साथ ही साथ वैश्विक बदलावों के बीच अगर हम लोग बात करते हैं कि भारत और रूस संबंधों को सामान्य हितों का आधारित एक, एक माना गया है, लचीला है और यह गतिशील के बीच में आपके बढ़ते जा रहा है। एक कंक्लूजन के तौर पे हम देखें तो इसके साथ ही साथ भारत विदेश मंत्री ने ठीक ही कहा है कि भू राजनयिक और राजनीतिक अभियान भारत रूस संबंधों को हमेशा सकारात्मक पथ पर बनाए रखेगा। और भारत और रूस का काफी पुराना रिश्ता रहा है हमेशा से, क्योंकि अभी आजकल हम अमेरिका को देखते हैं कि भाई हमारे साथ है, लेकिन पहले अमेरिका पाकिस्तान को ज्यादा सपोर्ट करता था। 1971 की लड़ाई हुई थी, 1971 की लड़ाई में रूस ने हमें काफी मदद किया था और इसी कारण बस हमने पाकिस्तान को, आपको ही पता है क्या हुआ था, रेस्ट is history. तो खैर इतनी सारी चीजों के बाद हम लोग चलते हैं अब एक देश को घूमने। आज जिस देश को हम लोग घूमने वाले हैं वह है हमारा ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड की राजधानी क्या है? न्यूक। ग्रीनलैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? ग्रीनलैंडिया। यहाँ की लैंग्वेज डैनिश, इंग्लिश को भी रिकॉग्नाइज किया है। ग्रीनलैंड आपके दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है, साथ ही साथ यह आपके डेनमार्क के अधीन है, इस चीज को भी आप लोग को ध्यान रखना है। ग्रीनलैंड की सरकार जो है पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है और डेनमार्क के अधीन है, इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है। यहाँ के मोनार्क का नाम है मेग्रेथा डो, हाई कमिश्नर जूनियर प्रेसविल्च। यहाँ के आपके प्रीमियम कौन है तो म्यूट बॉर्क एज, और स्पीकर कौन है तो किम क्लेसन, इस चीज को ध्यान रखिएगा। आज का जो हमारा स्टेट है, जिस राज्य को आज हम लोग घूमने चलने वाले हैं, वह राज्य है हमारा हैदराबाद। हैदराबाद की बात अगर हम लोग करते हैं तो हैदराबाद में टोटल आपको 33 जिले नजर आएंगे। सॉरी, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद। हैदराबाद जो है भारत का सबसे नया राज्य है आपके तेलंगाना, और साथ ही साथ यह आपके भारत के जो चार लैंडलॉक्ड स्टेट है, भारत के जो चार लैंडलॉक स्टेट, और साथ ही लैंडलॉक स्टेट मतलब कहने का मतलब ऐसे राज्य जिनकी ना तो समुद्र से सीमा लगती है ना कि अंतरराष्ट्रीय सीमा लगती है, उनमें से एक आपके तेलंगाना, इसके अलावा हरियाणा है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है। ये ऐसे आपके कुछ राज्य हैं, पांच राज्य जिनकी आपके सीमा ना तो अंतरराष्ट्रीय सीमा लगती है ना किसी देश से लगती है। उनमें से एक आपके तेलंगाना अभी आंध्र प्रदेश से अलग होकर के राज्य बना। राज्यपाल का नाम है तमिलसाई सौंदरराजन, मुख्यमंत्री का नाम आपके नए मुख्यमंत्री बने अभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यहां पे चुनाव जीती है, अनुमल रेवनाथ रेड्डी यहाँ के नए मुख्यमंत्री, डेप्टी मुख्यमंत्री आपके मल्लू भट्टी विक्रमा यहाँ के डेप्टी मुख्यमंत्री, यहाँ के आपके लोकसभा में सीट जो, या सॉरी यहाँ के विधान परिषद में सीट कितनी हो जाएगी तो 40, यहाँ पे विधान परिषद भी under article number 169, under article number 168 विधानसभा में यहाँ पे सीट है 119, राज्यसभा में सीट है 7, लोकसभा में सीट है 17। तेलंगाना हाईकोर्ट कहां पे है दोस्तों? तो यह आपके नजर आ जाएगा हैदराबाद में आपको नजर आ जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो यह था हमारा आज का राज्य। अब बढ़ते हैं हम लोग हमारे आज के जिले की तरफ। तो आज का जो हमारा जिला है वह है हमारा मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर मुझे पता है इस बीच में काफी रिपीट हो रहा है। मुजफ्फरपुर जनसंख्या आधार पर तीसरा सबसे बड़ा राज्य। साथ ही साथ मुजफ्फरपुर की बात हम लोग करते हैं तो मुजफ्फरपुर का नाम जो है अमिल खां मुजफ्फर खां के नाम पर मुजफ्फरपुर पड़ा। जिले का निर्माण अंग्रेजों द्वारा 1875 में तिरहुत जिले में किया गया था। तिरहुत प्रमंडल का हिस्सा, गंगा का उत्तरी मैदान, अम्लीय मृदा, बिहार के अत्यंत बाढ़ प्रवण वाले 15 जिलों में से एक, दूसरा सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन वाला जिला और लीची का ना सिर्फ बिहार में पूरे भारतवर्ष में, ध्यान रखिएगा पूरे भारतवर्ष में सबसे ज्यादा लीची का उत्पादन करने वाला भी जिला आपके मुजफ्फरपुर ही हो जाएगा। इस बात को आप लोगों को ध्यान रखना है। साथ ही साथ यहां पे आपको मिल जाता है रेशम उद्योग, चमड़ा उद्योग, इरी रेशम उद्योग, श्रीकृष्ण फर्टिलाइजर, बिहार औद्योगिक क्षेत्र का जो है जिसको हम लोग कहते हैं BIADA, Bihar industrial area development authority, इसके जो 4 रीजनल्स है उसमें से एक मुजफ्फरपुर है, पटना, मुजफ्फरपुर, दरभंगा और भागलपुर, तो इसमें से एक आपका मुजफ्फरपुर भी है। नेशनल रिसर्च सेंटर जो है लीची का मुजफ्फरपुर में ही नजर आएगा। तिरहुत कृषि कॉलेज आपको नजर आता है, श्रीकृष्ण मेडिकल कॉलेज यहीं पे आपको नजर आता है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर बिहार विश्वविद्यालय भी आपके मुजफ्फरपुर में नजर आएगा। और इसी विश्वविद्यालय में हम लोग आ रहे हैं 16 तारीख को, ध्यान रखिएगा इसी विश्वविद्यालय में हम लोग आ रहे हैं 16 तारीख को 10 बजे से। तो याद रखिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, लिंक में जाकर के सीटें लिमिटेड है तो जरूर से जरूर उस फॉर्म को भर दीजिएगा। फॉर्म निःशुल्क है, फॉर्म को भरिएगा तभी आपको एंट्री होगी। फॉर्म निःशुल्क है, उस फॉर्म को जरूर से जरूर भरे और मिलेंगे हम लोग 16 तारीख को। और इसी मुजफ्फरपुर के बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय में, बिहार यूनिवर्सिटी में जिसको हम लोग बोलते हैं। और आज का आपका होमवर्क क्या है दोस्तों, तो आज आपका होमवर्क है कि मुजफ्फरपुर क्यों फेमस है, इसके बारे में आप सबको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो त-, उम्मीद करेंगे कि यह क्लास आपको बढ़िया लगी हो, आपने इस क्लास को बहुत ही अच्छे तरीके से एंजॉय किया हो। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में 10 बजे अगली क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you and thanks for watching this session.